प्रिय विद्यार्थियों, चूँकि आप लोक प्रशासन के विषय को नया ऑप्ट किया है आपने, और अब तक स्कूली शिक्षा में लोक प्रशासन जो विषय है वह आपने अभी तक नहीं पढ़ा, और आपने एक नया विषय चुनने की जो हिम्मत और साहस दिखाया है उसके लिए बधाई। और लोक प्रशासन की प्रथम कक्षा में आपका हार्दिक अभिनंदन, स्वागत करता हूँ। लोक प्रशासन विषय को चयन करते समय आपने बहुत कुछ सोचा होगा, या जो पूर्व में विद्यार्थी हैं या आपके बड़े भाई हैं, आपके संरक्षक हैं, गार्जियन हैं, उन्होंने ये ऑप्शन चुनने में मदद की होगी। चूँकि लोक प्रशासन विषय बड़ा ही गतिशील विषय है, प्रगतिशील विषय है, और आने वाले समय में इस विषय की आज से ज़्यादा अभिवृद्धि होगी, पूछ भी होगी, कद्र भी होगी। और आपका नया विषय के बारे में जानकारी आपने उत्सुकता रहती है कि लोक प्रशासन कैसा विषय है, कैसे नंबर आते हैं, कैसे क्या है। तो मैं ये बता दूँ, लोक प्रशासन ऐसा विषय है जो सबको प्रभावित करता है। लोक प्रशासन के विषय में जहाँ चर्चा हम करते हैं, उस लोक प्रशासन विषय में कि बरसों पहले जब संतति रही होगी, कबीले हुए होंगे, कबीलों में भी एक सरदार हुआ करता था, वह पूरे कबीले का ध्यान रखता था, यानी उस समय कबीले का प्रशासन कह सकते हैं। उसके पश्चात जब जंगली पशु पक्षी जब साथ डर लगने लगा तो कबीले, काफ़ी कबीले एक जगह रहने लगे, काफ़ी परिवार एक साथ रहने लगे। उस समय गांव का प्रादुर्भाव हुआ और गांव से सामाजिक परिवार की जो इकाई में सबसे वृद्ध व्यक्ति है उसका प्रशासन समाज में या परिवार में चलता है, वह भी एक प्रशासन का स्वरूप है। साथ ही साथ जो लोक प्रशासन के रूप में हम प्रशासनिक संरचना या प्रशासन के रूप में हम पढ़ना चाहेंगे, सर्वप्रथम आपको मैं बताऊँ कि लोक प्रशासन विषय है, इसमें दो पुस्तकें चलती हैं। पहला है लोक प्रशासन या लोक प्रशासन के तत्व, ये आप बी एल फड़िया और सुरेंद्र कटारिया की ले सकते हैं। दूसरा पेपर है इंडियन कॉन्स्टि इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन या public administration in India, Bharat में लोक प्रशासन। ये अवस्थी एंड अवस्थी की भी अच्छी किताब है और डॉक्टर बी एल फड़िया और सुरेंद्र कटारिया की भी अच्छी किताब है। लोक प्रशासन में भी अवस्थी एंड माहेश्वरी की अच्छी स्तरीय किताब है, किंतु आपका प्रथम ईयर है और प्रथम ईयर होने के नाते आपको बी एल फड़िया और सुंदर कटारिया की दोनों पुस्तकें अच्छे समझ में आ सकती हैं। अब चूँकि हमारा जो विषय है उसमें लोक प्रशासन के सिलेबस के बारे में जो पहला पेपर है लोक प्रशासन, उसमें आप लिख सकते हैं कि लोक प्रशासन जो विषय है उसमें जो पहला चैप्टर है उसमें लोक प्रशासन का अर्थ, क्षेत्र और महत्व आता है। दूसरे चैप्टर में लोक आधुनिक समाज में लोक प्रशासन की भूमिका और महत्व आता है। तीसरे चैप्टर में लोक प्रशासन और निजी प्रशासन के रूप में हम पढ़ेंगे और अगला स्वरूप है लोक प्रशासन का जो स्वरूप कला और विज्ञान है, लोक प्रशासन या कला है या विज्ञान है, उसके बारे में हम अध्ययन करेंगे। आप लिखते जाइए। अगला चैप्टर है एक अध्ययन के विषय के रूप में लोक प्रशासन का महत्व है या विकास किस प्रकार से है। इससे अगला चैप्टर है लोक प्रशासन अन्य सामाजिक विज्ञान में से क्या संबंध है और तथा लोक प्रशासन के अध्ययन के विभिन्न जो दृष्टिकोण हैं वो हैं। इससे अगला चैप्टर है नवीन लोक प्रशासन और इससे अगला चैप्टर है संगठन के आधार, औपचारिक अनौपचारिक संगठन, संगठन के सिद्धांत, संगठन के सिद्धांतों में प्रमुख रूप से पद सोपान है।
पद सोपान में पद सोपान जिसे हायरार्की कहेंगे, स्पेन ऑफ कंट्रोल है, नियंत्रण की सीमा, यूनिटी ऑफ कमांड, आदेश की एकता और कोऑर्डिनेशन समन्वय, सेंट्रलाइजेशन डिसेंट्रलाइजेशन, सुपरविजन पर्यवेक्षण, प्रत्यायोजन डेलीगेशन, अथॉरिटी एंड रेस्पॉन्सिबिलिटी, सत्ता और प्राधिकरण उत्तरदायित्व, वैज्ञानिक प्रबंधवाद का सिद्धांत या वैज्ञानिक प्रबंध जिसमें फ्रेडरिक डब्ल्यू टेलर का योगदान है, लीडरशिप, संचार, अभिप्रेरण और प्रोत्साहन, मुख्य कार्यपालिका, सूत्र स्टाफ, डिपार्टमेंट, लोक निगम, नौकरशाही और लोक सेवा, लोक कर्मचारियों की भर्ती, लोक कार्मिकों का प्रशिक्षण, लोक सेवा में पदोन्नति, लोक सेवा का पद वर्गीकरण इत्यादि। भारत में बजट संबंधी प्रक्रिया, बजट किस प्रकार से बनता है, सार्वजनिक वित्त पर नियंत्रण, भारत का नियंत्रक है महालेखा परीक्षक और ओम्बुड्समैन, लोकपाल और लोकायुक्त। ये प्रथम पेपर लोक प्रशासन जो विषय है इसका एक सिलेबस हुआ। उसके पश्चात दूसरा पेपर है, उसकी चर्चा हम आगे करेंगे। किंतु लोक प्रशासन जो विषय है उसमें अभिरुचि कैसे पैदा हो, उसमें रुचि किस प्रकार से उत्पन्न हो सकती है, तो हम जैसा कि ये इतने सारे लोक प्रशासन के सिद्धांत और चर्चाएँ की विषय के बारे में, इसको रुचिकर रूचिकर कैसे बनाया जा सकता है, तो हम इनसे जीवंत संपर्क या उदाहरणों के अनुसार हम समझेंगे कि लोक प्रशासन किसे कहा जाता है। लोक प्रशासन जो विषय है वह है कि जैसे कि वर्षों पहले कबीले, समाज, गांव और सुरक्षा की दृष्टि से एक जगह रहने के बाद में समाज और गांव की इकाई पैदा हुई और प्रशासनिक इकाई के रूप में परिवार का सबसे बड़ा मुखिया और मुखिया के तौर पे कार्य करने लगा। उसके बाद में वह ठीक ढंग से कार्य करते हुए आगे इकाई के रूप में प्रादुर्भाव हुआ, राज्य का प्रादुर्भाव हुआ। और राज्य एक भूभाग है जिसमें जनसंख्या रहती है, जहाँ कोई प्रशासनिक इकाई के रूप में काम करता है और जहाँ की अपनी संप्रभुता है, उसको अपन राज्य कहा जाता है।
इस तरह से जो प्रशासन का जो स्वरूप है, किसी भी समय कैसे भी टाइम रहा हो या कोई भी वक्त समय रहा हो, उस समय प्रशासन की अवस्थिति रही है, चाहे वो कैसा भी है। राजाओं का प्रशासन रहा हो, मुगलकालीन प्रशासन हो, अंग्रेजों का प्रशासन हो और वर्तमान लोकतांत्रिक समाजवादी समाज, पंथ निरपेक्ष समाज, लोकतांत्रिक लोकतंत्रात्मक गणराज्य का शासन, संविधान के अनुसार शासन व्यवस्था, हमेशा ही जो प्रशासनिक रूपरेखा रही है वह एक प्रकार से जैसा शासन है उसी का अनुसार या उन्हीं से चित्रण के, उन्हीं के चित्रण पे आधार, चित्रण के आधार पे वैसा प्रशासन होता है। जैसा शासन का चरित्र है, जैसा प्रकृति है, वह प्रकृति है, वैसी की वैसी प्रभाव प्रशासन पड़ता है। यानी जैसा शासन होगा वैसा उसका प्रशासन होगा। शासन नीति निर्माण का काम करता है और प्रशासन उस नीतियों को क्रियान्वित करने वाला संगठन है। शासन कितनी अच्छी नीति बनाए, किंतु अगर प्रशासन उन नीतियों को लागू नहीं करेगा तो शासन की थू-थू होती है। इसलिए सारा दारमदार प्रशासन पर निर्भर करता है। दूसरी बात, नीति निर्माण में भी जो राजनेता हैं वो नौसिखिए होते हैं, नीतिगत और आंकड़ों की इतनी जानकारी नहीं, तो अप्रत्यक्ष रूप से भी प्रशासन ही नीति का निर्माण में सहयोग करता है, उसके माध्यम से ही नीति निर्माण होती है और नीति का क्रियान्वयन की सारी जिम्मेदारी प्रशासन की है। अगर आमली जामा या वास्तविक रूप से धरातल पर उनको नहीं उतारा जाए तो वो नीति बनने में कोई मायना नहीं रखती। इसीलिए बार-बार नौकरशाही का जिक्र आता है कि जो प्रशासनिक सरकारी मशीनरी है वो हमारे नेताओं की बातें नहीं सुनती, ये हमें बार-बार हमें सुनने को मिलता है। इसलिए लोक प्रशासन बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है कि हम ऐसी क्या मशीनरी है या ऐसी क्या प्रक्रिया है, प्रशासनिक प्रक्रिया, या ऐसे क्या गोपनीय दस्तावेज हैं या ऐसा क्या नियम बने हुए हैं या कौन से कॉन्स्टिट्यूशन में इनकी स्थिति अवस्थिति है कि 315 के अंतर्गत जो प्रशासनिक अधिकारी नियुक्त राष्ट्रपति के द्वारा किए जाते हैं, तो ये किसी से डरते नहीं, चाहे कितने ही बड़े नेता हो। और कई बार विवाद आपने नेताओं से सुना होगा कि फला नौकरशाह का इस नेता से विवाद हुआ और उस नौकरशाही का विभाग बदलने के अलावा बिगड़ता कुछ नहीं है, वो I S I S ही रहता है, नेता पाँच साल के लिए होते हैं और चले जाते हैं। तो तात्पर्य यह है कि लोक प्रशासन में लोक प्रशासन का एक अपना महत्व है और इस महत्व के कारण लोक प्रशासन ने सिद्ध किया कि अगर बिना लोक प्रशासन के हम जीवन की कल्पना भी नहीं कर सकते। आज हम देखते हैं, एक कहावत है कि लोक प्रशासन झूले से लेके कब्र तक साथ देता है, यानी जन्म लेता है और जन्म के पश्चात, मृत्यु के पश्चात भी लोक प्रशासन साथ देता है। और मेरा तो ये मानना है कि चिकित्सा विभाग द्वारा या चिकित्सा चिकित्सा प्रशासन द्वारा जन्म से पूर्व गर्भ, माता के जब वह गर्भ में होता है तभी भी प्रशासन उसके कार्य में सहयोग प्रदान करता है। या जच्चा और बच्चा का जो कार्ड बनता है चिकित्सा प्रशासन के द्वारा, उसकी देखभाल का दायित्व है जन्म से पूर्व है, यानी बच्चा भी जन्म नहीं लिया है, जन्म से पूर्व है वह प्रशासन की देखरेख में कार्य करता है बच्चा, उसकी देखभाल होती है बच्चे की। प्रशासन पूरी सावचेत तरीके से उसका जन्म हो जाए, माता का स्वास्थ्य अच्छा रहे, जच्चा और बच्चा सुरक्षित रहें और एक अच्छे नागरिक के रूप में भारत को या विश्व में जित जो भी है एक नागरिक, एक एक सुडौल स्वस्थ नागरिक उत्पन्न हो, इस दृष्टि से प्रशासन जन्म से पूर्व भी साथ देता है। और जन्म के पश्चात जब परिवार में जन्म लेता है, स्कूल जाता है, स्कूल के बाद में कहीं कॉलेज जाता है, कॉलेज का प्रशासन साथ देता है, फिर कहीं इंस्टीट्यूशन में जाता है, कहीं सर्विस किसी संगठन में जाता है, किसी विभाग में कार्य रहता है, वह सब प्रशासन का स्वरूप है। और आज हम शांति से सोते हैं, वो पुलिस प्रशासन हमारी व्यवस्था है। इसीलिए कहा था, शासन में कहा जाता है कि जब दंड जागता है तो जनता सोती है, और जब दंड सो जाए तो जनता को जागना पड़ेगा। इसी प्रकार लोक प्रशासन में भी कहा जाता है प्रशासन सोता है तो जनता को जागना पड़ेगा। और चूंकि प्रशासन जागता है, पुलिस प्रशासन के रूप में आपकी सुरक्षा, आपको, आप आराम से सो सकते हैं, पुलिस आपकी सुरक्षा के लिए, आपकी कानून व्यवस्था के लिए, आपकी किसी चोरी डकैती नहीं हो इसलिए पुलिस का गश्त बराबर चलती रहती है, तो आप शांति से सोते हो। इसलिए प्रशासन जागता है किंतु जनता सोती है। और जनता जब, प्रशासन जब सो जाएगा तो जनता को जागना पड़ेगा स्वाभाविक, तब अब हम कितनी विकट स्थिति में हो सकते हैं। इसलिए ऐसा कोई क्षेत्र नहीं है जहां लोक प्रशासन प्रभावित नहीं करता हो। इसलिए जो पहला जो पुस्तक है लोक प्रशासन के तत्व या लोक प्रशासन के सिद्धांत, लोक प्रशासन, इसमें हम स्पष्ट रूप से कह सकते हैं कि लोक प्रशासन का जो विषय है वो इतना अभिरुचिकर है कि प्रशासन, जिसमें कहा गया है कि हम जिसका प्रारंभ कर सकते हैं कि लोक प्रशासन प्र उपसर्ग शास धातु से प्रशासन बना है। इसका तात्पर्य यह है कि प्रकृष्ट रीति या उत्कृष्ट रीति से किया गया कार्य, यानी एक उचित रीति से किया गया कार्य प्रशासन का स्वरूप है। जब इसके साथ लोग जुड़ता है तो सार्वजनिकता का सूचक होता है, यानी सार्वजनिक कार्यों के प्रति या सार्वजनिक कार्यों का ऐसा रीति के द्वारा किया गया जाने वाला लोक प्रशासन कहलाता है। यानी जैसे कि एल डी वाइट ने कहा है कि कोई भी जो कृत्य है, ऐसा कोई कृत्य जिसमें लोकहित जुड़ा हो, वह लोक प्रशासन कहता है। ऐसा कोई कृत्य जिसका उद्देश्य लोकहित को पूरा करना है, उस टास्क को पूरा करना है, वह लोक प्रशासन कहलाता है। इसी प्रकार से प्रशासन का जो मोटो है या स्वरूप है, उसको समझने से पहले हम जो शासन और प्रशासन का जो संबंध है, शासन जैसा होगा वह उसी के अनुरूप प्रशासन कार्य करेगा। इस दृष्टिकोण से सरकार तीन अंगों से मिलकर बनती है, कार्यपालिका, व्यवस्थापिका, न्यायपालिका। चूँकि पूरे शासन और प्रशासन का जो मुखिया है, जिसे राष्ट्रपति कहा जाता है, संविधान की अभिरक्षा संरक्षा करने का दायित्व राष्ट्रपति को है। संविधान में निहित है सारी शक्तियाँ देश की, भारत और या हम इंग्लैंड कहें वहाँ सम्राट, और भारत में सारी शक्तियाँ राष्ट्रपति में निहित है, किंतु भारत में संसदीय शासन व्यवस्था होने के कारण उसका उपभोग मंत्री परिषद करती है। यानी राष्ट्रपति अनुच्छेद चौहत्तर भारतीय संविधान में अनुच्छेद चौहत्तर में कहा गया है कि राष्ट्रपति को सहायता एवं परामर्श के लिए एक मंत्री परिषद होगी जिसका प्रमुख प्रधानमंत्री होगा। इसका तात्पर्य यह है कि सारे काम राष्ट्रपति करेगा, किंतु उन कार्यों की सहायता के लिए मंत्रिपरिषद होगी, उसका प्रमुख प्रधानमंत्री, यानी वास्तविक कार्यपालिका के रूप में मंत्रिपरिषद कार्य करेगी जिसका प्रमुख प्रधानमंत्री होता है। ये एक कार्य की संसदीय शासन व्यवस्था की है। जहाँ अध्यक्षात्मक शासन है वहाँ प्रधानमंत्री का कोई स्थान नहीं है। जैसे अमेरिका है, फ्रांस में मिला जुला है, पर विशुद्ध रूप से अध्यक्षीय शासन व्यवस्था का जो महत्वपूर्ण उदाहरण है वो संयुक्त राज्य अमेरिका है। इसलिए लोक प्रशासन में जो भारत की जो स्थिति है, भारत में जो वर्तमान स्थिति है, सरकार के कार्यपालिका में सर्वोच्च स्थान पर राष्ट्रपति है। उसकी सहायता के लिए या उसकी अनुपस्थिति में उपराष्ट्रपति सहायता प्रदान करता है, जो राज्यसभा का भी उपसभापति होता है। और जो व्यवस्थापिका है उसमें लोकसभा और राज्यसभा, लोकसभा में पाँच सौ तियालीस प्लस दो एंग्लो इंडियन के सदस्य जो अब लगभग नहीं होते या बहुत कम अब मिलने नहीं मिल पाते, और रा, राज्यसभा में 250 सदस्य होते हैं, जिसमें राजस्थान में राज्यसभा की दस सीटें हैं और लोकसभा की पच्चीस सीटें हैं। कार्यपालिका में जहाँ लोकसभा से चुने हुए प्रतिनिधि पाँच में से जिस दल को स्पष्ट बहुमत आता है, उस दल की सरकार होती है और वो कार्यपालिका में है, मंत्रिपरिषद में होती है। राष्ट्रपति जिस दल का बहुमत होता है, उस दल के सरकार को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित करता है और आमंत्रित करने के पश्चात वह कार्यपालिका में अपनी मंत्रिपरिषद का गठन करता है और प्रधानमंत्री की परामर्श पर राष्ट्रपति मंत्री परिषद का निर्माण करता है, जिसमें मंत्रिमंडल कैबिनेट मंत्री के होते हैं और मंत्रिपरिषद में कैबिनेट, राज्य और उपमंत्री, संसदीय सचिव इत्यादि पूरे मंत्रिपरिषद में आते हैं। इस प्रकार से ये कार्यपालिका का निर्माण हुआ। और व्यवस्थापिका में राज्यसभा और लोकसभा, जिसका काम क्या है? कार्यपालिका नीति निर्माण का काम करती है, नीति का प्रारूप तय करती है और नीति को वैधानिक रूप से एक विधेयक या कानून के रूप से उसको अमली जामा पहनाने के लिए उस विधेयक का स्वीकारोक्ति उस विधेयक की विधि में या संसद में या पार्लियामेंट में उस व्यवस्थापिका में निर्धारित होती है। कोई भी विधेयक है, चाहे राज्यसभा में आए चाहे लोकसभा में आए, कोई बिल राज्यसभा में भी आ सकता है, लोकसभा में पहले आ सकता है, किंतु दोनों सदनों की अपनी महत्ता है। लोकसभा का अपना महत्व है, राज्यसभा का महत्व है अपना है। कुछ विधेयक में राज्यसभा को चौदह दिन के अंदर अंदर उसको प्रस्ताव को पारित करना होता है, नहीं तो पारित मान लिया जाता है। कुछ में बराबर वोटिंग होती है राज्यसभा लोकसभा में, और जब दोनों सदनों में विचार विमर्श के पश्चात, चर्चा के पश्चात वह विधेयक राष्ट्रपति के पास जाता है, तब वह एक विधेयक या कानून का स्वरूप ग्रहण करता है। राष्ट्रपति उसको वापस भी लौटा सकता है। इस प्रकार से व्यवस्थापिका का संसदीय शासन व्यवस्था में बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि संसद ही सर्वोपरि है। भारत जैसे देश में संसद ही सर्वोपरि है, तो इस दृष्टि से लोक प्रशासन में जहाँ लोकतंत्रात्मक संसदात्मक शासन व्यवस्था है, वहाँ संसद में जब तक बहुमत है तब तक कार्यपालिका है। यानी कार्यपालिका की जो स्थिति है या सरकार की जो स्थिति है, उसका कार्यकाल का निर्धारण है, वो कब तक है? जब तक संसद में बहुमत है। इसलिए संसद की सर्वोच्चता है। यानी संसद में जिस दिन बहुमत खो देगा, उसका चाहे कार्यकाल पाँच साल का ही क्यों ना हो, उसको बीच में जाना पड़ेगा। या तो वैकल्पिक राष्ट्रपति वैकल्पिक सरकार की योजना बनाएगा, या जिसके पास वैकल्पिक अपना सरकार बनाने का दावा करेगी उसको सरकार बनाने के लिए कहेगा, या फिर नए चुनाव के लिए आदेश देगा। इस प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि जो संसदीय शासन व्यवस्था का अपना एक अलग महत्व है, लोकतंत्रा, लोकतंत्रात्मक व्यवस्था है और लोकतंत्र के ज़्यादा समीप है। फिर न्यायपालिका आती है। न्यायपालिका में सुप्रीम कोर्ट आता है, जिसमें अपीलीय और संविधान की व्याख्या का कार्य किया जाता है उच्चतम न्यायालय में, सुप्रीम कोर्ट में। उसके नीचे हाई कोर्ट है। हाई कोर्ट में अगर संतुष्ट नहीं है तो सुप्रीम कोर्ट में अपील करता है वो, इसलिए अपीलीय कार्य होते हैं। और राष्ट्रपति को अगर कहीं समस्या आती है कानूनों की बारीकियों के बारे में परामर्श लेने की, तो उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश से परामर्श लेता है। दूसरी बात, संसद में कोई कानून बनता है वह संविधान के अनुसार बना कि नहीं बना, यह दायित्व है न्यायपालिका का है। इसलिए संवैधानिक विधेयकों की व्याख्या करने का काम भी न्यायपालिका का है। दूसरा, नीचे के कोर्ट में डिस्ट्रिक्ट और सेशन कोर्ट है, उससे संतुष्ट नहीं होता व्यक्ति हाई कोर्ट जाता है, और हाई कोर्ट से संतुष्ट नहीं होता तो वो सुप्रीम कोर्ट में जाता है। ये एक न्यायपालिका की कड़ी है। तो कार्यपालिका, व्यवस्थापिका और न्यायपालिका, हाँ थोड़ा व्यवधान उत्पन्न हो गया था। तो इस प्रकार से जैसा शासन का स्वरूप है वैसा प्रशासन होगा। ये सरकार के तीनों अंग आंगिक रूप से सरकार का प्रतिनिधित्व करते हैं, कार्यपालिका, व्यवस्थापिका और न्यायपालिका। अब जिस प्रकार से भारत में संसदीय शासन व्यवस्था है, जनता के ज़्यादा समीप है, इसलिए वैसा का वैसा स्वरूप उसका प्रभाव हमारे लोक प्रशासन में पड़ा है। भारत में संसदीय शासन व्यवस्था के होने के कारण जनप्रतिनिधि संसद के प्रति उत्तरदायी हैं, इसीलिए नौकरशाही या प्रशासन को भी जनता के प्रति उत्तरदायी बनाया गया है। इसलिए उत्तर दायित्व प्रशासनिक व्यवस्था है, अकाउंटेबिलिटी ब्यूरोक्रेसी कहा गया है, यानी उत्तरदायित्व प्रशासन है, उत्तरदायी प्रशासन है। जैसा कि हम सुनते हैं कि संवेदनशील प्रशासन है, जवाबदेही प्रशासन है, पारदर्शी प्रशासन है। ये किस लिए? क्योंकि जनता के प्रति रेस्पॉन्सिबिलिटी है, उत्तरदायित्व, अकाउंटेबिलिटी है और ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, जैसा कि सूचना के अधिकार के माध्यम से हम स्पष्ट कर पाते हैं। इस प्रकार से लोक प्रशासन को समझने से पहले शासन की जो एक रूपरेखा है और प्रशासन को मैंने समझा है, जैसा कि ऐसा कोई भी करते जिसका उद्देश्य लोक प्रशा जिसका उद्देश्य सार्वजनिक हित से जुड़ा हुआ है, वह लोक प्रशासन का कार्य है। ये एक सीधी सी परिभाषा है। इस प्रकार से हम स्पष्ट कर सकते हैं कि लोक प्रशासन का जो विषय है, मैं समझता हूँ आपके लिए ज़्यादा रुचिकर है। दूसरी बात, मैं एकदम से लाइव भी इसीलिए आया हूँ कि आपको लोक प्रशासन के बारे में जानकारी दें, अभिरुचि बढ़े। जैसा कि ये पीछे आप देख रहे हो, पुस्तकें हैं, बुक्स हैं, इस तरह से ये आपकी लोक प्रशासन है बी एल फड़िया की। इस तरह से पुस्तक का हम देख सकते हैं। और आज के लिए मैं समझता हूँ कि लोक प्रशासन को जानने के लिए काफ़ी होगा। और पहला ही दिन था और पहले दिन आप, आपको लोक प्रशासन के बारे में रूबरू करूँ, इसलिए मेरा दायित्व था कि मैं लाइव होकर आपके पास आऊँ और लोक प्रशासन के बारे में प्रारंभिक परिचय देकर आपको प्रशासन के बारे में या लोक प्रशासन के बारे में अभिरुचि पैदा करूँ। जय हिंद, जय भारत।